Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, AYUSH के BMS, BHMS, BUMS, BSMS course के लिए डबल ए ट्रिपल सी द्वारा फर्स्ट राउंड का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। मैं आपको इस Video में course wise, category wise, quota wise आपको कट ऑफ बताऊंगा, कौन से कोटा में कौन से कोर्स के लिए क्या कट ऑफ रही है। तो सबसे पहले मैं आपको जनरल कैटेगरी के लिए बताऊं तो 541 बीएमएस कोर्स के लिए गवर्नमेंट कोटा की कट ऑफ रही है। मैंने प्रीवियस Video में 540 कट ऑफ प्रेडिक्ट की थी, अगर आपने वो Video देखे हुए तो ये जो मेरी expected cutoff थी वो बिल्कुल एक मार्क्स का ही डिफरेंस रहा है 540 और 541 में। प्रीवियस ईयर में भी ऐसा ही था, सिर्फ एक ही मार्क्स का डिफरेंस था। और एमसीसी के राउंड्स में भी अगर आपने मेरे प्रीवियस Video देखे होंगे तो सिर्फ एक ही मार्क्स का अंतर रहा है, एक्यूरेट कट ऑफ गई है बिल्कुल जो मैंने प्रेडिक्ट की थी। अब हम बीएमएस के ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की बात करें इसमें, तो इसमें जनरल कैटेगरी के लिए 541 जो कट ऑफ रही है वो government Ayurveda medical college and hospital Nagercoil Tamil Nadu का मिला है। इसके बाद में जनरल पीएच की बात करें तो 142 मार्क्स पर Shri Narayana Prasad government Ayurveda college Raipur Chhattisgarh का मिला है। एससी कैटेगरी की बात करें तो 423 मार्क्स पर राजीव गांधी आयुर्वेद मेडिकल कॉलेज पुडुचेरी मिला है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो तारानाथ गवर्नमेंट आयुर्वेद कॉलेज कर्नाटका का मिला है। इसमें एससी पीडब्ल्यूडी की जो कट ऑफ रही है वो रही है सात लाख उनसठ हजार सात सौ उनहत्तर, वन ट्वेंटी सिक्स मार्क्स पर गवर्नमेंट आयुर्वेद कॉलेज पटना बिहार का मिला है। तो इस प्रकार से हम अभी देखते हैं बीएमएस के लिए गवर्नमेंट एडेड कोटा के लिए तो जनरल कैटेगरी की 538, जनरल पीएच की 297, एससी की 419 और एसटी की 404 कट ऑफ रही है इसमें। अब बीएमएस के लिए जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है बीएचयू की बात करें तो 598 जनरल के लिए, इसके बाद में ईडब्ल्यूएस के लिए 593, ओबीसी के लिए 589, एससी के लिए 478 और एसटी के लिए 454 कट ऑफ रही है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर जो गुजरात में है उसकी बात करें जनरल के लिए 591, ईडब्ल्यूएस के लिए 587, ओबीसी के लिए 585 और इसमें एससी के लिए 473 और एसटी के लिए 447 कट ऑफ रही है। जो एनआईए जयपुर है नेशनल इंस्टीट्यूशन, उसकी जो कट ऑफ रही है वो 595 जनरल कैटेगरी के लिए, 588 ईडब्ल्यूएस के लिए, 587 ओबीसी के लिए, एससी के लिए 486 कट ऑफ रही है और एसटी के लिए 462 कट ऑफ रही है इसमें। अब बात करें जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है शिलोंग में, उसमें जनरल के लिए 567, ईडब्ल्यूएस के लिए 553, ओबीसी के लिए 552, एससी के लिए 428 और एसटी के लिए 418 कट ऑफ रही है इसमें। तो ये जो मैंने कट ऑफ बताई है आपको, ये बीएमएस कोर्स के लिए है। अब हम बात करते हैं BHMS कोर्स के लिए। तो BHMS कोर्स के लिए ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की हम बात करें सबसे पहले तो जनरल के लिए 497 मार्क्स पर जेएसपीएस गवर्नमेंट होम्योपैथिक हैदराबाद मिला है। इसमें एससी कैटेगरी की बात करें तो 387 मार्क्स पर सेम कॉलेज मिला है। एसटी कैटेगरी में 364 मार्क्स पर उत्कल मणि उड़ीसा का कॉलेज मिला है और जनरल पीडब्ल्यूडी के लिए 189 मार्क्स पर गवर्नमेंट होम्योपैथिक कोझिकोडे केरला का गवर्नमेंट कॉलेज मिला है इसमें। इसके बाद में हम all India government aided seat की बात करें तो 498 मार्क्स पर doctor V S Dave homeopathic college मिला है। एससी कैटेगरी के लिए जो कॉलेज मिला है वो N N S N S S homeopathic medical college मिला है और एसटी कैटेगरी के लिए भी सेम कॉलेज मिला है 372 मार्क्स पर। तो ये गवर्नमेंट एडेड BHMS के लिए कॉलेज मिले हैं। अब BHMS के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता की बात करें, जो कोलकाता में है N I H Salt Lake Kolkata का जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, 533 मार्क्स पर मिला है होम्योपैथिक का, E W S five one six, O B C five zero eight, S C three eighty six और S T three sixty four marks पर मिला है। अब सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की बात करें तो 526 मार्क्स जनरल कैटेगरी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए 511, ओबीसी के लिए 503, एससी के लिए 394 और एसटी के लिए 387 कट ऑफ रही है। अब हम बात करते हैं B S, B S M S. B S M S जो सीधा कोर्स है वो इसमें ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा ही होता है। जनरल के लिए 509, एससी के लिए 420, एसटी के लिए 369 कट ऑफ रही है। अब यूनानी कोर्स की बात करें हम तो यूनानी में दो कोटा होता है, ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा जिसमें जनरल कैटेगरी की 499, एससी की 403, एसटी की 379। जो इसका सीयू है सेंट्रल यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में है, उस सेंट्रल यूनिवर्सिटी का कट ऑफ 553 जनरल कैटेगरी के लिए और जनरल पीएच के लिए 213 कट ऑफ रही है इसमें BUMS के लिए इसमें। अब इसकी हम बात करें, बाकी की बात करते हैं डीम्ड यूनिवर्सिटी की। तो डीम्ड यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो तीन बीएमएस की डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं और चार BHMS की डीम्ड यूनिवर्सिटी, टोटल सात डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं। तो सबसे पहले हम बीएमएस की डीम्ड यूनिवर्सिटी जो भारतीय विद्यापीठ डीम्ड यूनिवर्सिटी है पुणे में है, उसकी कट ऑफ 337 रही है बीएमएस के लिए, और बीएमएस के लिए ही doctor D Y D Y Patil जो पुणे में है उसकी कट ऑफ 302 रही है। बीएमएस के लिए Padmashri doctor D Y Patil जो नवी मुंबई में है उसकी कट ऑफ 246 रही है। तो इस प्रकार से ये तीनों डिम्ड की इस प्रकार से कट ऑफ रही है। BHMS के लिए डिम्ड की बात करें तो राजस्थान विद्यापीठ होम्योपैथिक जो उदयपुर में है 113 कट ऑफ रही है। इसके बाद में भारतीय विद्यापीठ होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज जो पुणे में है 194 BHMS के लिए, और केली यूनिवर्सिटी जो बेलागवी कर्नाटका में है BHMS के लिए 115 कट ऑफ रही है। अब जो यूनोपाया होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज है BHMS के लिए जनरल कैटेगरी की 116 रही है, इसमें मुस्लिम माइनॉरिटी की सीटें हैं, उसके लिए cut off 118 cut off रही है। तो दोस्तों ये कट ऑफ थी AYUSH के ऑल इंडिया फर्स्ट राउंड के लिए। बाकी जो भी अपडेट मिलेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इस वीडियो में बस इतना ही लेता हूं मैं आपसे विदा। तब तक के लिए नई अपडेट और नई अपडेट आपके लिए फिर से मैं लेके आऊँगा। मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।